कि नमस्कार मैं अरुन कुमार जैन व्याक्षाता साज की नवीन कन्या उस्तर माधें कुद्याल है तुल्सी नगर भौपार अज सानेजारी सामान के बारे में पढ़ेंगे तो एकार की व्यापार की बहुत सी कठनांई और कारण सानेजारी का जन्मुति होता है कि il‑is उसके पास सीमित सादन होते हैं, पूंजी स्रीमित होती है, व्यापार के संचालन की छंता भी स्रीमित होती है, अधि इसी दिश्टी को बढ़ाने के देंच से सानेदारी का जनुवा था, तो सानेदारी का मतलब समझते होंगे, इसमें जब दो या दो से अधिक ब्यक्ति मिलकर किसी बैर व्यापार को चलाने के लिए एकतित होते हैं, और आपस में लाब बांटने के लिए एकतित होते हैं, तो वो सानेदारी कहला जो है, इसमें एक बारती सानेदारी के अंतरेट की परिवासा भी दी है, कि बारती सानेदारी अधियम 1932 की दारा चार के अंसार, सानेदारी ब्यक्तियों को पारिस पर एक संबन्द है, जो उन सब के दोरा या उन सब की ओर से, किसी एक ब्यक्ति दोरा सानेद ब्यापार का लाब आपस में बाचने जिलिए सैमत होते तो साइधारी में कम से कम दो ग्तियों का नहों नहों जरूरी है और उनमें आपस में लाब बाफनाओ पाया है तो कोई बैद बैपार करने के लिए सहमत होते हैं इसकी विशेष्टे हैं परिख्षान अंखेंघ्षार आती समझोता लिखित भी हो सकता है लेकिन जहां तक समझोता जो है लिखित हो वो जाला अच्छा माना जाता है क्योंकि मौकिक समझेते हैं कभी-कभी किसी प्रकार से बिवाद की स्थित्यूत्पन हो जाती है लिखित समझोता ज्याला अच्छा माना जाता है तो बैद अनुमन होना चाहिए, दो या दो से अजिक व्यक्तियों का होना, लेकिस साज़दारी में कम से कम दो व्यक्तियों का होना आवर शक मेरे यदि दो व्यक्तियों से संक्या घटकर एक रह जाएगी तो वो सानिदारी नहीं कहलाएगी इसमें कम से कम दो व्यक्ति होते हैं और एक सामन संचानल व्यापार में ज्यादा ज्यादा आधिक कम 20 व्यक्ति हो सकते हैं बैंकिंग व्यक्तियों में अधिक तर 10 व्यक्ति हो सकत यहिलिगल नहीं अब को विवहाजन, जितने भी साहिनदार हैं, उन शब को आपस में लाब का विवहाजन करना पड़ता है. ये ज़रूर नहीं है कि सभी साइंदार आपस में बरावर बरावर लाब बाटें, उनका आपस में जुत्य हो जाता है, कोई कम भी लाब मिल सकता है, कोई साइंदार ज्यादा लाब मिल सकता है, कोई साइंदार को ज्यादा पूनी लगा रहा है, कोई साइंदार कम पूनी सब्सक्राइन का ल Voor fiance और र है उयुक्ता है तो सभी वक्ती मिलकर साहे जाते हैं तो उंका लावहनी का अनुपात आपस में जो त्वाय कर लेतें वह पस में बासने बालतना चाहिए तो भीहापार का संचालं आप कर सकते हैं या सबसानिधार की गोठ से कुई एक सानिधार कर सकते हैं अगला की विस्षेष्ट का हस्तांत्रं नहीं कोई एका आगी व्यातपार के ता है सानेडारों के अभी पूरती करना पड़ता है यदि सभी साइंदार किसी कारण दिवालिया हो जाते हैं तो जो से से एक साइंदार उसको भी पुसानी का भुक्तान करना पड़ता है तो पृत्ते एक साइंदार के इसमें दायच तुझे होता है अच्छीमित होता है इसके बार पृत्ता कस्तित नहीं साइंदार और को द्वारा किया गया कार सभी साइंदारों को द्वारा किया गया कार माना जाता है तो इसमें साथ नंबर को कोशन आते हैं अपने साइंदारी सामाने में तीन नंबर के बस्तिनिष्ट और कोई भी एक चार नंबर का कोशन आ सकता है सवाल है कोशन आ सकता है सवाल है कोशन आ सनलेख, तो अभी अबने बताया था कि साइना ये होती है, तो उसमें सनलेख बनायाता है, सनलेख जो परकार का होता है, मौखित भी होता है, लेकिन लिखित सनलेख जादा महत्पून माना जाता है, तो सनलेख जो अपन बनाते हैं, तो उसमें कुछ महत्पून बात हैं, कि बाद में किसी प्रकार का कोई बिवाद उत्पन्यों कि इस्थिती ना पड़े तो एक सनलिख में कौन-कौन सी महतून बाते हैं लिखना चाहिए सबसे पहले आती ही फर्म का नाम और पटा फर्म का क्या नाम होगा यह अपने लिख लेना चाहिए तो वैसे तो फर्म का सुदा सा ठीयान यह रिखना जाए कि ऐसा नाम ना रखा जाये जो किसी अलने फर्म से मिलचा दिलता हो चैब इसमें क्या होगा घ्रम की स्थिती पैदा हो सकती है इसके बाद पता फर्म का रिष्टर का रहले कि इस्तान पर होगा यह इसमें लिख जाने चाहिए फर्म का यह नव los dry check the bag and the शांडाली बनाई जा रही कि स्थाने आधे कि उसका स्भी इन अफ इस्थानह लोगे या स्थान करें calamंगे या जाए को परांति करें विए या परांत अंतर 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 राष्ट ही आप इस विए उसमें स्भाइब नवर उसमें उस्प्रणो new कि उने रूप से लखना चाहिए इसाई दारों की नाम और पते कहने रहें पर में रहेंगे उनके नाम क्या है? इ। न्यश्पाइन सब्सक्राइब का περιेश कर्मे दो कारणों से एक LPH सकती है करने को चैसे के लिए और पर बेसे देंच के लिए यह को चाहिक है एक संढ़ास कि प्रिविस किस शाहब से किया जाएगा या सरसम्मत से किया जाएगा यह इस कि अब कु इसके बाद साइनलेší ये जरूर नहीं है कि कि सभी साहिजार फ़र्म को बरावर बरावर पूरिव यह कोई आपक आशिक नहीं है अपने लिखा कि कोई साहिजार अधन्वान होते हो जयादा पैसा लगा सकते हैं कोई साहिजार कम पैसे लगाते हैं लेकर उनका बयापार संचालरमे अच्छा भाग हो सकता है तो कौन दा तो रोनिकर men को पितनी पूनी देगा, यह साहिदार सेंनेध में इस परष्जूट दे लख लाना? इसके बाद पूनी पर ब्याच अगर माय साहिदारों में पूनी लगाई है क्या उस पूनी पर साहिदारों को पूनी पर ब्याज दिया जाएगा? या नहीं और अगर ब्यास दिया जाएगा पूनी पर तो किस धर से पूनी पर ब्यास दिया जाएगा। ये भी साइंदारी सनलेख में इस परश को लिख रहना चाहिए इसके ऑर्ण की अबदी। कि अबदी दीवाने समय कितने समय के लिए अर्णारी टैया की गई है, बनी गई है। तो इसमें अबदी का भी उल्लेख होना चाहिए। क्या कुई विशेश कार कर रहे हैं। वोकार पूर्ण होने पर साहेजारी समात हो जाएगी, या उसकी अवजी दिमेश्चित रहेगी, या तो ये कितने समय के लिए साहेजारी बनाई जा रही है, उसकी अवजी कही उल्ले फूसमे होना चाहिए। आहरण एवं उसका आहरण का मतलब आपन समझते हैं कि जब कोई साहेजार फर्म से पैसा या माल निजी प्रियोग के लिए निकाल लेता है, तो वे उसका आहरण कहलाता है। तो कोई साहेजार फर्म से कितना आहरण कर सकता है, कपकव आहरण कर सकता है। और इस आहरण पर उससे किस क्रतिशत की जर्थ से ब्याज लिया जाएगा या नहीं लिया जाएगा। नहीं और यदि ब्याज लिया जाता है तो इस ज़र से उससे ब्याज लिया जाएगा यह भी साइजारी सनलेग में इस पर शूरूट से खोलना जाएगा अगर आता है इसमें लावहानी का बेभाजन देखे अभी हमने बता था कि यह आवश्यक नहीं है कि फर्म में जितने साइजार हैं सभी को बराबर-बराबर लावहानी बाता जाएं यह तो सभी साइजार आपस में प्यकरके लावहानी का बेभाजन क्या होगा बराबर भी हो सकता है या अंद्ड कोयन पास से भी लावान कर वाजन कर सकते हैं तो यह इस पर शुलिक हो जाता है कि किस अनुपाद से साने रारी में लावानी कर वाजन होगा यह अपनी पूप सनलेख बनाते समय उसमें लिख लैना चाहिए इसके बाद फर्म द्वारा रहा है कि कभी कभी क्या होता फर्म को और पैसी की आख शप्ता होती है तो क्या कोई साइदार रूप में पैसा देगा और जो रिलिकर रूप में फर्म को पैसा देगा तो किस दर से प्यास दिया जाएगा यह धी फर में जब सनलेख बनाते हैं तो सनलेख में यह को प्लिख कर देना चाहिए और पैसे गया शक्तों से कुनी के अलावा कोई साइंडार फर्म के रूप में पैसा देता है तो उसे किस दर से उसके रिण पर प्याज दिया जाएगा जिर अपने को सनलेट में लिख रहना जाएगे इसके बाद साइंडारों का कमिशन या वेतन कभी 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 क्या होता कोई साइंडार फर्म में बहुत एक सक्री रूप से रहकर कार करता है बहुत पार्शनिक महनत करता है तो क्या किसी साइंडार को पेतन या प्रमिशन के रूप में पैसा दिया जाएगा या नहीं कि अब सनलेट बनाते हैं तो उसमें यह महत कुम बात हैं लिखना चाहिए साइंडारी का समापन किस विद्धी से समापन किया जाएगा यह भी अपने सनलेट में सपश्रों से लिखना चाहिए साइधारों के नियमों का उलंगन यदि कोई साइधार साइधार के नियम के उलंगन करता है तो उसको फिर क्या दंडी की विवस्ता रहेगी यह भी संलेप में लिखना चाहिए इसके बाद ख्याती का मुल्यांकन दिखे ख्याती का मुल्यांकन क्या होता है कि जब कोई से निब्रित होता है तब ख्याती का मुल्यांगन करने की आवशक्ता पड़ती है तो ख्याती मुल्यांगन की विधी क्या होगी अदिधी आपने क्युसमें किस्ट रूसे लिख लेना चाहिए तो पुं साय और बैंकें चैक पर हस्ता करने का दिकाए करकें किस आइदार को दिया जाएगा और अंत में वोलता है तोकि अपन शैसला क 경찰 ayma माकदम से लग लिखे reconoc об drumद6 और जाएगा ये Johnson कि इस एफ में लिख लेना चाहिए क्योंकि अब जतनी की है यह यह सं लिख में जादा जादा लेते हैं तो बाद में किसी पुर्पार की बिवाद होने की इस्तिती नहीं बनता एक क्यों बिवाद वहां पर होता है जब कोई बात इस पर्ष्ट रूप से ना लिखी गई है अ ये अपने को जरूर साइनगारी संलेख में लिख लेना चाहिए। कि इसके पाद इसके और अब आज़िये संलेख के अभाव में लग वाली निये। कभी कभी क्या होता है कि कई घनिष्ट में ततने गहुत घनिष्ट होते हैं और वो किसी भी प्रकार का मौफिक ό, लिखित समझोते महीं चाहिए और सांदारी को शुरू कर देती। और पाद में कई प्रकार के लिए विवाद पन होने लगए इसलिए पहले बता है कि जब भी साइधार सुरी की जाए तो संलेफ बनाया जाए और संलेफ में महत्पून बातों को लिखने में चाहिए लेकिन कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि संलेफ नहीं बना और अधिया कि आधि साहें दाने में नीफ नीफ बत्तीस नौ से सतरा तक धारा में उच्छित कि दिया में इन वो नीफ पूसको लागू होंगे तो यह अधि यह अधिने चनलेफ नहीं बनाया है कि आवाव में वाले नीम बचा जीए अब आई है इस अब आवाव में लागू होने वाले नियम क्या है यह हर विध्याक्ति को अच्छी सरह से याद होने चाहिए क्योंकि आगे अपन जब सवाल करें तो उसमें सनले क्या वहाव में वह से नियम लागू होने तो सबसे पहला प्यापार का संचालन कि अपने सानेजारी संलेक नहीं बनाया है तो ब्यापार के संचालन में सभी सानेजारों को भाग लेने करें बिदार होगा तो सब सानिदार ब्यापार्ट के संची चानल में आवे हैं इसका पूंजी पर ब्याच अब दो बतादा कि ये जबू भी नहीं है कि सबी सानिदार फर्म में बरावर बरावर पूंजी लगाएं कोई सानिदार जादा पूंजी लगाता है कोई सानिदार कम पूंजी लगाता है अगर उनका समझ होता है तो तो पूंजी पर ब्याच उस अनुकात में दिया जाता है लेकिन सनलेक के अभाव में किसी भी सानिदार को पूंजी पर ब्याच नहीं दिया जाएगा अभी बार भीवागन पन्नों लगता एक मैं ने ज़्याला पूनिय लगाई है आप प्रूण है मैं मुझको इस पूनिय पर इतना व्याद मिलना चाहिए लेकिन संजो कर नहीं किया तो क्या ब्यक्ति आज नहीं दिया जाएगा किसी एक ब्यक्ति ने एक लाग कुनी लगाई हो दूसरे ब्यक्ति ने दस अजार कुनी लगाई हो तीसरे ब्यक्ति कुछ भी कुनी नहीं लगाई हो किसी भी ब्यक्ति को सनले के अभाव में कि परग्याज दिया जाएगा कि इसकी बाद है कि आहरण पर जाएं कि आहरण अपर में देखा था भी कि कोई शाहिंदार फार्म से पेशा है अमाल निकालता है तुब है उसका आहरण करता है फार्म से इसा निकालता तो ऊस पर भी किसी घरण का बयाज नहीं लिया जाएगा तो नहीं दिया जाएगा और अहरण पर भी बयाज नहीं लिया लागा इसके बाद में रिड़भाज कि किसी साज़ेदार ने फर्म को कुछी के अलावा कि दिए कुछ पैसा और दिया है तो उस दिन पर 6 प्रतीसत बार्सिक की ज़र से ब्याज दिया है अब श्नाव कि अब श्नाव कि अब्याज मिलेगा मार्च इन महीन ने का मिलेगा पूरिया वर्सा नहीं कि मैने का व्याज भानिका पूरिये वर्सक अश्ञार अगया है इसके बाद लावानी का बेभाजन सनलिक के अभाव में सभी साइजारों को लावानी का बेभाजन बरावर बरावर किया जाएगा कितनी पूनी लगाई हो कितनी सक्रिता से बहर में भाग ले रहा हो और उसकी परकार का रावन का अनुपास नहीं है संलेख का अभाव है, संलेख नहीं बनाया है, कि किसी भी साहिदार को संलेख के अभाव में बरावर बरावर लावानी बाता जाया, उसमें कोई साहिदार यह नहीं कहता कि मेरी पूजी ज्यादा है, मेरी मिनत ज्यादा है, मेरे को ज्यादा लाब दिया जाए, मुझे पूज कि यह उसका निप्टारा रहा हुदा है लेकिन सनले के अवाव में लावानी को परावर परावर के हिसाब से बाठा जाएगा निजी हिसाब कर लाव कि फर्म के आदम कुछ इस्परकार का व्यापार फर्म के बादम कर रहा है उसको कुछ लाव हो रहा है तो तो प était फर्म को जाना होगा थो पर्म के भी मिजी लवा कि उसको बोटूरा कर फर्म को बहुत आप जैना होगा पर्म की संपथिएं का फ्योग केवल तो पर्म के कारियों के लिए किया जाएगा फर्म के श्युदी आयएगा किसी सानिजार ने फर्म को किसी वी प्रकार की छत्री से बचाने के लिए तो इतना पैसा उसने खच पिया है वो उतना पैसा पाने का अधिकार होगा अगर आता है बेतन वा कमीशन किसी भी सानिजार को बेतन और कमीशन नहीं दिया जाएगा चाहे कोई सानिजार कितना भी फर्म में मेहनद कर रहा हो और एक सानिजार बिलकुल भी फर्म में नहीं आ रहा हो तब भी अगर उनका कोई समयोता नहीं है तो उस सानिजार को बेतन या कमीशन किसी सानिजार को नहीं मिलाएगा लापरवाई के लिए छती पूर्ती जदी किसी सानिजार ने लापरवाई किये और उस लापरवाई कारण फर्म को नुक्सान हुआ है तो उस नुक्सान की पूर्ती उस सानिजार से बसूल की जाएगा इसके बाद अब आता है सान्यदार का प्रिमेश, जदी फर्मे माली जिए कोई नई सान्यदार की और आउड़ा, खाल सकता है सानले के अब हाओ में सर्वसंमति से, जदी सभी सान्यदार चाहते हैं ले सान्यदार को परिवेश दिया जाएं, तो फिर अपनलों सान्यदार को परिवेश दिया जा सकता है, ओर शाहीयी का अपकास सामेलार को चाहिए कोलाग होता है विसका लेंकोग सकता है तो यह सब सन्लिक क्या भाव में तो अपन जोनों प्रकार की नियम देख चुका है कि इसाले दारी संलेट बनाना चाहिए सनलेट में मैथ कुन बात में क्या क्या है सारी बाते लिख जाहिए कि संलेग बनाने से बाद में किसी प्रकार की परिसानी का सामना नहीं करना पड़ता अक्सर जहां सानिदार सनलेख नहीं बनाते हैं तो बाद में उनी सानिदाब में आपस में बिवाद की ज्याजा उस्पन दूती है लेकिन फिर भी कि अगर सनलेख आभाव है तो फिर पूरा निफ्टारा लावानी का अपनको सनलेख के अभाव में जो नियम लागू होंगे उनके अनुसार लावानी के निफ्टारा करना पड़ता है अदिकी सामान साहिजारी में अपने को सवाल किस तरह से आते हैं सवाल कौन-कौन से करते अभि हमने बता है कि समें 7 number के question व स्तीनिष्ट रहं disciplined रहा है कि मैं कौशन हथन हो सकता है सवाल सब्सक्राइब लिख्काब चर्म मिसलिघा अब उनको सबांब कर फिरकल रहे हैं इस में लावानी कि वीज्ड खाता बनाया जाता है और तो लावानी योजन क्या है क्या होता है लावनी योजन होता है में अपसमें भइन sensitive लावा है आपसमें भातने लिए लावनी नेमाणूजन फाता बना जाए चवर्फ 7 मैं आपको मादो ऑनॉज्प्ष होते हैं और तो मुझी आगसर ए लावनीघ्र है होतीं है। लिखते हैं और नाम पक्ष में कौन-कौन चीह आती हैं सबसे पहले जमापक्ष में इतना भी फर्म को लाब हुआ है वो लाब अपन लावानियों इन्थाते में ट्रांसपर कर देते हैं जमापक्ष में वो लाब लिखा जाते हैं क्यों कि यदी कि सांख़ दारों द्वारा आरन्था source को प्राप्ष हुआ है तो वह कि फर्म का लाव हिवता है इसलिए शांख़ और यह सांख़ ही सांख़ों से वह अपनियों को लावानियों निजन खाते के जमापक्ष में लिखना कि इस चीज़ लावानिय खाते कि जमा सोलें नाम पक्षम आतिए इसके बाद नाम पक्षम पर देखना है डरॉक साइड में नों को हाई गोड़ साइड करके उनको पूणी पर विधा उस डर से देंगे और पो humain नेयोजन खातेश के नाम फक्षम करें कि इस के बाद किसी साहिंदार को बेतन या कमीशन देना है कि तो ऊड़सी लावानई हाथे के नाम पक्स में लिखेंगे इसके बआज इस खाते में कि शाएना बेतर नैना तो लिखेंगे, कि तू पड़़न नैना तो लिखेंगे, इस सारी चीश्ट हटाने के बाद इसके बाद येली कुछ बचता है, तो फिर सबी शाएना आपस में आप लेंगे, उसे भी नामबक्ष में लिखेंगे, यजिन गु सब्सक्राइब सब्सक्राइब मतनी इसका कि आपकर दो सब्सक्राइब इस बाद इस खाते में पूजी खाते ही बनाए जाते हैं तो पूजी खाते जो अपन बनाते हैं वो तो जो प्रकार की पूणी होती है, एक स्थाई पूणी होती है और एक परिवर्तन सीर पूणी, देखिए स्थाई पूणी खाता है, जो पूणी साहिदार हमेशा स्थाई रहती है, उसमें किसी भी वर्स किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं होता है, हमेशा वो उनकी पू प्रतिवार्स बदलती रहती है तो फिर उनको केवल प्रतिवार्स बदलती रहती है प्रतिवार्स बदलती रहती है। अब सोड़ा कमी कर जो जितनी पुन्जी आज है वो यह बले वर्स वह उसमें किसी भी क्रार का कोई चेंज नहीं होता। इस्थाई पूरी कर लाद है जब कि परिवर्दन निक के हुटी है परिवर्दन जिए पृणी होती है के प्रती वर्स बदलती रहती है क्योंकि उसमें ऑसमें गया लाँ आरण सब leica होता है और होज साल पूर्णरी कर लिश YOUR हमस्तों भूए है नहीं कर भूए इसके बाद जो हमारे के लाम मिलें ब्याइज मिला है कमिशन मिला है उसके लिए हमको अलग से पर चालूफातर करेंट अगाउंट बनाना पड़ते हैं जबकि परिवर्थन सील पूरी पद्दती में चालूफातर रखने की अश्यक्त इसमें लगाए गई पूरी का ही लेखा उता जिव पर ने पूरी लगाई उसके लेखा करते हैं जबकि परिवर्थन सील पूरी में लगाए गई पूरी के साथ-साथ ब्याज लाव कमिशन जो भी है सबका लेखा किया जाता है इसके बार देखता है कि स्थाइपूरी का सेस जो होता है कि परिवद्द भाज ने पर इस खात्रे के संय्स में एक बार परी वर्दन होहिसा यदी माली कि अपन की परीवर्दन करा हैं पूनी में diye और रज़गना चाह रहा है तो एक बार अपन पूनियों ब्रज्जी करके इसकी पूनिय को बढ़ा सकते हैं स्थाइपूनिय परिवतन पज़ती तो पृतिवर्स बढ़ती रहती है तो इसको अपन एक बार और पूनिय बढ़ाना किसी की पहले अपनने 10,000 पूनिय और बढ़ाना हैं सब लोग मिल कर साय अगाँ पूनिय दिकना चाहा हैं तो एक बार पूनिय मरधी कर सकते हैं लेकिन परिवतन पूनिय के ते में तो प्री दुझ डियूर्स भरस। बशल की रहती तो ये दोनों प्रकार दिखाते रखे जाते तो इस मैंने मत्था अवाई नियुजयन खाता बनाना होता है और किस प्रकार बनता अभी अपनी सोड़ा समझा और उसके बाद पुनी खाते बनाई आ जाते हैं पुनी खाते के वारे जैए अगर कुष्यांदार तो उसके साथ उसे चालू खाता रगना पड़ता है और यह परिवर्दन से पुल्पजदती से अपने काते रखते हैं तो उसको किसी प्रिकार से और चालू काता रखने के आपशक्ता नहीं पड़ते हैं अब जब भी अपन लावनी नियोजन खाता बनाते हैं तो उसमें पूर पर गयाल लगाना होता है तो पूरिप अगाते हैं इसाये फिस सब्रीक तो एंगे किस ऐगार की कितनी पूजी है एक्जमपल अपने रिका किसी एगार की पूजी दस अजार है और उसको 10% आपने को ब्याज देना तो दस अजार इंटी दस बटे 100 करेंगे तो एक हजाब रोप इसको पूजी पर ब्याज निकला है तो यह तो बहुत जीव हैं पूजी पर ब् आफ अफाल पन पर ब्याज लेती वित to Самर ब्याज किस प्रकार लिया जाएगा इसके लिए अपनेAh कारने की आवर अक ब्याज का हथ लेते हैं इसके लिए अपने को देविना किन वर के यह वैज्म पर आपन देख रहे हैं एक अपने छोटा सोतान आप्रह घरा होगा और इनके द्वारव वर्ष 2010-9 ररन किया जिए किसी ने कभी रखम निखाली किसी ने कभी रखम निकाली उस पर ब्यार्ट किस तरह से लगा या जाएगा यह हपने इसे अ फिलमेंफ ने दिखा उसने 2 june को उसने 2000 रॉपे निकाले ऐक Оч्षा को सुरे 1000 रूपे निकाले इसली प्र I q da भी कुछाफ से पैसे निकाले घ्रक दाभू को वह जुए Lords निकाले or कुछ बाद को 1 ces निकाल taraf उसने चार हजार पर निकाले अधी कि ब्याज इस पर किस तरह से बने उकरना पड़ता हैं ब्याज किस तरह से लगाना पड़ेगा ब्याज इसमें समय के आदार पर कितने समय तक उसने उस रुपयों को लिया है उसके आदार पर अपने ब्याज की गरना करते हैं तो ब्याज की गर्णा करने में अपने को किस तरह अपने देख ले किस तरह निकाला है तो अपने देखा कि 31 मार्च को उसने दुवाजाद पर निखा लें तो 31 मार्च से लेकर 31 दिसंबर तक कितने मंच होते हैं कितने मंचों को अपने को calculation करना पड़ेगा जैसे 31 मार्च 31 मार्च को अपन मार्च के महने को counting में नहीं लेंगे मार्च के बाद अपना आता है अप्रेल से लेकर विसंबर तक के मंथों को गिनेंगे अप्रेल मई जून जुलाई अगस सितंबर अक्टूबर नहुंबर दिसंबर यानि उसको नो मेनिये का उस पर जैना होगा तो इससरे अपने इसका लिए डेट कितने मंथ कितने आए और इसके बाद पर गुणनफल का मतलब होता है एमांट और मंथ दोनों का गुणा कर देते हैं तो यह गुणनफल कर दाता है तो अपने यह का 31 मार्च पर जो उसने 2000 रुपे यह थे उसको नुग मनिये का नुग मनिये का उसको प्यास यहन होगा तूसरे उसने एक जून को 2000 पर निकाले और एक जून तुकि एक है तो पूरा जून भी इसमें कांट करेंगे अपन जून जून जुड़ा एक सितंबर अक्टूबर नवंबर और दिसंबर तो यह साथ मैंने होगा और एक अगस्ट को उसने एक एक अगस्ट से लेकर आपन 31 दिसंबर तक मंच बिने त तो इसको पांच मैने का इंट्रेट जेना पड़ेगा तो इसकी आपने मन्च निकालना पड़ेगा तो गुरुन फड़ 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 निकालना तो और अगस्त में उसे पांट मेने का उसको ब्याज देना विए पांट आएगा पुल गुणनफल का योग सेंटीस है आए आए तो जब अपने गुणनफल का योग निकालिया तो अपने गुणनफल फद्धती से किस तरह इसे इसके ब्याज की गयाना करेंगे तो इसका कर देंगे तो अपने करेंगी ऐसे आएग तफक्ड़ आए तो इसकी परसेन वार्सिक यतनल आए तो उसके लिगाना तो अपने मुणने शे परसेंट की स्वाड़न आगना इसने हैं और 35 introduces ऐसे बाहर रा करेंगे किसको जो भार डिवाइक कर देंगे एक ईप्रिंटा सी लुके याने ay आने यानने जो फर्म भार किया किया उसका ब्याद एक सो पिच्टा सी लुपे होगा बुनधक लट्वर्षी से जुरेज से में पर 1 यून लेकियाए 21 धिसमबर तब द करना था कर चैनने जिर्ड़ कम ज़ड़ाया जून को भीड्रम विसमबर ग सत्तरम में निका लें शंक लिए अगस 1-30, 30 को दो जें लिए अगस, तुछ में अगस्त का महीनन हिना जाए। तुछ को किया अगस्ति किया सिंतंबर, अक्तूबर, नॉमबर, दिसम्बर उसको चार महीने का लोगजाना हुगा, इसके बाद अक्तूबर 117 को निकाली है, 1,000, 1,000, 1,000 इचला गया, तुछ को मेंस्त अक्तूवर के बाद आता है, कि अभूमें नियुकिए बोन फुल मंत और मुना करके गोनफ़ निकालेंगे तो एक हजार के अपने साथ से इंप्विकरेंगे साथ हजार आएगा 24 में पर करेंगे आप हजार रुपिया और एक हजार के और रुपने के लगाओ करके फिसकार करें सुला yine 175 दिलिक्राइब उन्डापने सबकोर या चार में श्राषरू आसा है इस से पीजरा अपर ड्री का अपट जआ इस्ट अपर ऑप ट्रीस से तो इसके बाद हो इसमें उसर पद्दती से भी व्या निकार देखते हैं, तो उसका सूत्र क्या है, दिए गुशन फर्णों का योग अपन और आरणों का योग, इसके बाद बूसर शूत्र लगाएं, व्याद बरावर आरणों का योग योग पित्ता आरण किया था, बाद समय, बटेश एंटु बारा तो अपने पांथ हजार आरन किया था तो फेर परसेंट जार है समय स्था मन्त सो इंटु बारा इसमें गी एक्षविक्या चिली पेइडाया था इसी प्रिदार अपन बी ने आरन किया था उसमें उसके शुच रगाएंगे तो इसमें जब आप इसको डिवाइड करेंगे तो इसको इसको आएगा तो इसको आएगा तो इसको आएगा कि दोनों ही मैंथट से अपन उन पर का ब्यार लगा सकते हैं जो पन्यारण की है उस आरन पर ब्यार निकाल जाए इसके बाद अब उन्हें बताया है कि अपने को किस तरह से सवाल करना है और इस सवाल और एग्जांब बताते हैं और इसको हरकिस तरह तिक अध्रस को एऔर बी करमसा जसाजार तद पाचाई आगों के लगा कर साइजार में प्रिश करती हैं उनका नाप विवायम का अनुपाद जी आए दोर एक करमसा का मतलब होता है प उसने को बादवारा तो दोर एक में हैं वाने एक अधुए और दी का एक अनुपाद है कि बी को चोब में बासिक बेटा नहीं मिलता है कि पूणी पर ब्याद 6 परसें वासिक की जाट से दिया जाता है और शिप्रिश क्रिशा कि वर्स आराण पर जागा जाता है वर्स रुपे निकाले हैं यह उर्भी का आरव पर ब्यार किरम से 50 रुपे और 60 रुपे हैं उपरोग समाने वनके पूर वर्ष का लाव 10,240 रुपे हुआ लाव बिर्वाजन करते हुए लावानी विप्रन्फाता तदा साइन लावं के पूजी खाते बना तो पर ब्यार अगर न तो सबसे पैर अपन मनाई लावानी विप्रन खाता तो लाव होता है को ट्राइब कर देते हैं पर लाव हाँ ही नियूजन खाते में तो अपने दिखा था कि इस समाल में लाव हम को रहा है है जस हयार दोसो चारीज और एक और की बताईची जो तो बाई बैलेंस बीदी करेंगे से इस लाए है अपने दोस चारीज इस ही प्रिक प्राप्ति हुई है दसब्राइची शूकल के लाभ हुगा अपने से वाता है को इनको पूणी पर व्याज जैना है तो पूणी पर व्याज जैना है पूणी पर ब्यार्श देना है तो एक कि पूणी ठीजकी पर शे परसेंटियर लाना हैDas कृचत ampsण। इसके बाद जो प्रोफित बचा रहा है तो अपना साथ हजार पचास पर प्रोफित बचा चेए आपने 2400 नौशन रुपे माइनस कर दिये, तो 7350 पे बचा, तो ये 7350 रुपे, 6000 अपने लावभानी के अनुपारत में बात लेंगे, लावभानी के अनुपारत कहा है रिगा, 2 और 1, बाने 2 बटा 3, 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 और 1 बटा 3, अपन इस तरह कहलें आपने 7050 इंटू 2 बटा 3, तो आएगा आपका 4700, और इसी प्रिकार कम करेंगे, 7050 इंटू 1 बटा 3, तो ये इनको लाप्ट लाप्ट हुआ है, अब ये तो अपने बनाने लावभानी खाता, अब इसके बात अपनेों को बनाना है पूनी खाते, तो पूनी खाते हैं, दे और ये परिवतन खी पूनी खाते हैं, तो फिर चाल उस्वा तारब बनाने की आवशक्ता नहीं होगी, अब लेगे हम लेखने पहले, आप इसे स्थाई पूनी बनाई, तो अपने लेगा उनकी पूनी कितनी थी, 10,000 लुपे, तो अपने A की पूनी जमा पप्षम लेगी, भाइ बेरेंस बीडी राइ से 10,000 और D की पूनी थी, 5000 लुपे ने, 5000 लिगदी और ये ही साइटेंक में पूनी अपनी आजाएगी, टू बेरेंस बीडी से 10,000 पनी स्थाई है, इसकी पूनी में कोई बरिवारता नहीं होगा, तो अब अपनेों को जब स्थाई पूनी से र राइदारों को जो प्राफ्थ हुआ है, उसाइज आजारों के जमा पक्समें उनकी थाहते में लिखेंगे और अर लिया यो यह राइद दिया उसको पर और नाव प्रण़ुमिट. इसलिकि सबसे पहले है अपन जमा पक्समें लिखंगे है, बाइंटेक्ट सबर्ण कट्ल इसके बाद केवल बी को मिली है तो सेल ये पर बी को को लिखेंगे और प्राफिट एलास उनको लाब एको लाब कितना मिला है पासे हैं बचास लेकिन इसमें चीज दोनों साइड़ आरन किया है तो आरन किया तो नाम पफस्व 1090 वचराय अपना दीगा, तो यह अपने देखा तो कि जब अपना इस्थाई उनी होती है, इसी जी बचाय यह परिमतल से करे दो को कि जुप अपना थाई जी ब़स्ट झा Loc. जय मैं आए अपया दिस स्कांट मी आए आए ये इसकी परेकंपय। इसी प्रकार एंट्रैस्टोरेश किला आए नंते हमें ऊठीजेश शे सरी चील धार उठीपिट लिए एक प्रफ्रर ना automation टीजान ए नहीं। कि खुडा मिला है 3,250 जो ये अपर इसके बार इसके डेवट साइब में कायाएगा इसके ड्राइइंग उनने आरन किया है एने किया 2,000 जी ने किया 3,000 अपने आरन इसने लेंगे इंटेट प्राई आर पर बयाज लगा है एक निम्हान को बयाज जाएगी 6,903 नहीं और कि अब दोनों पद्धितियों से अभी अमने तुमारी बताया कि अपर ब्याज की गर्णा किस तरे हैं अपर अपर बहुत महत्तु सवाल इस तरे का परिश्चान अचार आए यह अपन लेगरा जोड़ा साथ कि मैं सवाल जोड़ा पड़े का बता रहा हूं कि एक देंवरी ब मोखिक रहने हैं संझदाह नहीं कि विसको मीजर होँगे और देन की अपरेश्य बर जोले एक जोलाई 12 को 5,000 को रिल दिया एक आ एक जुन बारा को एक्सिजेंट हो गया और 31 जुलाई तक 31 जुलाई बारा तक 31 जुलाई बारा तक फर में काम के लिए नहीं आया है 31 जुलाई बारा को समात होने बज़का लाव हुआ है लाव करा नहीं हुआ है लाव भिवाईं के विवाज उसपन हो गया देकि उनना कोई शंदोता नहीं किया था कुम नहीं लगाई एनस आठ जी नहीं लगाई बीस हयाद एक एक एक्सिजन्टों का दो जुलाई बारा पोस्न रिर दिया यह जुलाई बारा से लेके वो 31 जुली तक पनेंगे अपने व्यापार में और 31 जुलाई बारा को समात होने बज़के लिए लाव जोगए लाव अब लावज अपने उपलना है लेकिन उन दोरों में did आगया नहीं था मिठिए बेवा उस्पन्ड़ होगया में कि उसे पूझी और रिण पर दस परसेंट बार्शिक दिया जाना चाहिए कि हम समझ अच पहने उनकोई वह यह कहरा है उसकी 60,000 पूझी पर वियाज दीजिये सब्सक्राइब करता है कि लाव विवाजन समान उनुपात में होना चाहिए उसे एक फर्म से व्यावपार में उनुपात से तरह उसका एक्सिजेंट हो गया था तो उसने समय का 200 रोपे प्रती महा की जर्से हो कहा रहा हूं को पारिसिंग मिलना चाहिए तो इस पर ग्याज द अधर के पर्षम और प्रिक्षा में आजाता है उन्हों कोई शंदोका नहीं किया और आप बाहर दो इतने पर से पूझी पर गया तो हमको बेतन दो हमको कमिशन दो तो आपको अब अपने को कानली कि दिश्टी से रखते हुए जो अपने कानली की दिश्टी है संले के अभ अपन ने देखा था ना कि जो लाब हुआ है उसको अपन कहा लेखेंगे जम आपके अपन को थीशाहाद अपचा अपने कानली कि दिश्टी से अपचाई कि सवतिन दिश्टी आपका अब इंटेशन वं काजिव के लिव रिया है तो आपने देखा खन के तक शनलेक के अव Stellen उभाहों को जिल बूप में पैस आजार दिया है तो उस यूर्न पर छे पर्सेंट कि तर्से से ब्याज दिया जाएगा तो इसमें 6 पर्सेंट क साफ छार्रा उ jaki तो पांच हैनलिस से बार आठकर कंटी l. capacity तुम इनले के वाद ऑ्दुन्यक करें HEY kurma है, टुम कीृ पर जसो और शेह बते बारा च्रायाज तुम के एकसु पचास्अच आंगे उसके बार चाहिएगों वो के बार freshwater नमने, ईशके बार आधर न सका भाद के भड़ खचाuda पास केवल दीस हाजार पे कर लाव और वचा तो ये लाव समान रूप से एको और जी पार्टनर को बाढ लिया जाया है, समान रूप से, क्योंकि अब देखे अपर क्या ओपर नमार में है, कि सनलिव के अवाव में कुणी पर वयाद नहीं दिया जाता, अब कराः नहीं, समान की अगी या जाता, बड़के ल९ह तो इसपन उसनलिया जाएगा। जेशं माद को इसां रूप में कुछ पैसा दियार तो उस पर 6 पर सिंट बाषिक की से पैसा की आ अपर करेंगे साइबर संदोर देओं साइबर एगने उन्मीं से बत्रीश द्रस आएगा इसाब किता संबन्दी नहीं लागुते हैं नमबर एक तुनी पर ब्याज नहीं दिया जाएगा अपने गुमान में पर इसके उसले क्या वावन निहमा पन पहले पढ़ चुके हैं तो उनको उनका बाद में अमान किया जाएगा चीज़ा साइबर और आप फर्म को दियेगा रिल पर 6% ब्याद दिया जाएगा 10% नहीं अपने बाद मेंन को इसके बाद आपने पुल ये जाएगा आपने सावासु को तो आज सब लोगों को इन बचाय सुन्जाय उसके राब अभी अभी बहुत ही चीज़ के सब्सक्राइब तो यह चीज़ आपनेशने देखेंगे तो आज आप लोगों सब्सक्राइब होगा अब हम ही किसी एक है किसे कोशन करते हैं किसी कोशन कुछन कूछना हो इसमें नहीं समझ माया है कम समझ माया है कुछन करें मैं पूछ रहा हूँ आप बताइए किस से कुछ सकते हैं नहीं कुछ सकते हैं है कोई यह है कोई यह है कोई यह है यह है कि आप यह है कि अच्छोग नगरवादे बताएं अच्छावाई यह था आप अच्छाव पर्शेंट दिया है ठीक है और वो निकालता है चार जार रुपे निकाल रहा है और उसकी इंट्रेस्ट और निकाल के दिए अच्छाव निकालता है तो अच्छाव नहीं है और अगर वो अपन से निकलवाता है और यह थो इसको निकालेंगे पिर अपने बिए आटने को अगर निकाल के सवाल मिंक दिया है तो अठ्टन की जनी मानेंगे अगर pouringheim को utthi साओक अगर ऐंटरेस्ट और इंटरएंड दिया तो ड्रॉइंग कालेंंगे क्या एभी एंटेस्ट उन ग्राइं आपमया अरन पर भज अपने झे करता नहीं है अपने जो अभी गुणनफल प्धती से मेरा मेसडें तो मंत करो है करके जो सूसर बताएं उसके आजार पर ब्याज की गयना करते हैं एक कोशन अंभी पूछ रहा है आपर कौन बताएगा यह बताओ जी कि लास में से कि यदी कि शन्लेक का वहाव है तो सान्यदारों को कि पेटन कमिशन के लास में से कि यह जी यह यह पूछ रहा है हम यह पूछ रहा है हम यह पूछ रहा है हम दूसरा कोशन करते हैं माली यह किसी साहिदार ने फार्म को रिन दिया है तो उस दिन पर सन्लेक के अवाव में किस दर से आप ब्यार ही जो को यह आपको लगत करेंगी सिक्स परसेंट नहीं उसमें आपको ध्यान लगना है सिक्स परसेंट बार्सिक सब्सक्राइब लगाना है क्यों लगाना बार्सिक अंतर है तो को जोनों में अंतर क्या है श्य प्रतीशत और श्य प्रतीशत बार्सिक मतला होता है कि आपना बश्य से लिए और बार्सिक का मतला बहुत है जितने समय तक फर्म को उसने दाधी त्र ही महीं कमेलेगा तीं माहीं क्रें इन प्रक्राइन देंसे आपने बयाल इनतुट शेवटे सो और इन तुम समय शमआ भी आने चाहिए तीन बटे बारा दो बटे बारा चे बटे बारा आपने जो अकेला छे परसेंट बता दिया और नहीं सुना साही रंग से अगर इंट्रेस्ट रंड दिया है और अब उसके परसेंटेज भी निकालेंगे लिए तो कि निकालेंगे अब अब आपको अब अरुणों निया परसेंटेज यह अपनी इस पर गुनालफल बद दिए शाहिए अब निकालेंगे उसको निकालना पड़ेंगा अब देखा था कैसे निकालेंगे जो अभी तुम्हें बताया था उनलफल पड़ती से कितने समय मंत के आदार पर कितने समय तक उसे कप पैसा निकाला यह तो अगर वाली जुलाई को निकाला तो उसके महीने का अब याज लगाएगा फिर गोड़ा और रकम का पन पर के गोड़न पन निक तहला पन निकाल का दिया है कि अगर 120 अंट बैटिय हैEXhole किस में किस समय शाव बहुत्त समय घाए उसका समय के हारा पक सूझा आपन ने जहीं सुना इसका सब्सक्राइब कितने सब्सक्राइब नहीं है कैसे माने पड़ाइब पूरे बच के लगाना पड़ाइब अपने को उसी सूच के आलार पर जो अपने सूच दिया है उसके आलार पर निकाले किया थैंक यू